हेलो फ्रेंड्स, हमारे एक लिसनर ने हमसे एक सवाल पूछा है कि क्या दुबली पतली लड़कियों को pregnancy होने में तकलीफ़ होती है या उनको pregnancy नहीं होगी या उनके खून की कमी होगी। तो मैं doctor Sushila Saini, gynaecologist and obstetrician, आज आपको इसी सवाल का जवाब देने जा रही हूँ। क्या दुबला पतला होना अच्छा है या नहीं है? तो आपने सारी मॉडल्स तो देखी होंगी, मॉडल तो सब दुबली पतली होती है, अपना वेट मेंटेन करके रखती हैं, तो क्या वो हेल्दी नहीं है, क्या उनके pregnancy नहीं होगी? तो ये मिथ आप अपने दिमाग से निकाल दीजिए कि दुबली पतली लड़कियों को pregnancy होने में तकलीफ आएगी। मैं तो कहती हूँ कि अगर आप दुबले पतले हैं तो अच्छी बात है, क्योंकि आपने मोटे लोगों को देखा है कैसे होते हैं। इतने मोटे लोगों को डेफिनेटली pregnancy होने में तकलीफ आती है, जिनका वज़न बहुत ज़्यादा होता है, जिनका बीएमआई 25 के ऊपर होता है या 25 से 30 के बीच में होता है तो वो ओबीस कैटेगरी में आते हैं, और जब 30 से ज़्यादा होता है तो डेफिनेटली वो मॉर्बिडली ओबीस कैटेगरी में आते हैं। और ऐसी स्थिति में यदि आपको pregnancy होती है तो बच्चे में जन्मजात खराबियाँ होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। और यदि आपका ऑपरेशन हुआ यानी कि सिजेरियन डिलीवरी हुई है तो डेफिनेटली आपके टाँके भरने में तो बहुत मुश्किल आने वाली है। वो टाँकों में मवाद भी पड़ सकती है, पक भी सकते हैं, इन्फेक्शन हो सकता है, और जो अंदर फैट होता है उसका पानी बनने के कारण कई बार वो घाव भर ही नहीं पाता और जब हमें उसकी ड्रेसिंग करनी पड़ती है बार बार, कई बार महीनों लग जाते हैं घाव भरने के अंदर, यानी कि जो इंसिजन हमने लगाया था उसको हील करने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आती है। और यदि आप दुबले पतले हैं तो आपके फैट नहीं है तो आपका यदि कोई ऑपरेशन भी करना पड़ा तो डेफिनेटली आपकी हीलिंग बहुत अच्छी होगी, आपकी रिकवरी बहुत फास्ट होगी, आपका शरीर हल्का होने के कारण आप घूम फिर पाएंगे, अपने आप का ध्यान रख पाएंगे और किसी प्रकार का इन्फेक्शन होने का खतरा भी खत्म हो जाता है। और जो pregnancy होगी तो डेफिनेटली pregnancy के अंदर भी आप आराम से वेट गेन को एंजॉय कर पाएंगी, क्योंकि जब भी ओबीज लेडी होती है तो हम उसको हमेशा बोलते हैं कि आप थोड़ा कम खाइए, वज़न ज़्यादा बढ़ना नहीं चाहिए, हमेशा इंस्ट्रक्शन उनको दिए जाते हैं। बट अगर यदि आपका वेट कम है, आप दुबले पतले हैं, तो डेफिनेटली आप pregnancy के अंदर बहुत अच्छे से खा सकते हैं, बहुत अच्छे से अपना वज़न बढ़ा सकते हैं। नॉर्मली हम सलाह देते हैं कि 11 से 18 किलो तक वज़न बढ़ना चाहिए और ओबीज लेडीज़ को हम 11 किलो से भी कम के वज़न के लिए बोलते हैं, यानी कि 7-8 किलो से ज़्यादा वज़न गेन करने के लिए नहीं बोलते हैं। आप आराम से 18 किलो तक गेन कर सकते हैं, यानी कि आप pregnancy में काफ़ी अच्छे से खाना पीना एंजॉय कर सकते हैं और अपनी pregnancy को के अंदर बहुत अच्छा खाना पीना लेकर अपने बच्चे की ग्रोथ को भी अच्छा बढ़ा सकती हैं। तो ये मिथ अपने दिमाग से निकाल दीजिए कि अगर दुबला पतला होंगे तो आपको pregnancy होने में दिक्कत आएगी। pregnancy नहीं होने के कारण बहुत से अलग होते हैं जो कि आपके वज़न से तो बिल्कुल रिलेटेड नहीं है। हाँ, डेफिनेटली ओबीज लेडीज़ को pregnancy होने में दिक्कत आती है, दुबले पतले को नहीं आती है। तो be confident and be prepare for the pregnancy if you are planning the pregnancy. Second myth ये भी बताया गया है हमें कि क्या उनके खून की भी कमी होती है। तो खून की कमी का मोटे और पतले होने से कोई भी संबंध नहीं है। खून हमारे खून की नलियों के अंदर होता है और वो हमारे खाने पीने से संबंधित होता है, यानी कि अगर आप अच्छा खाना पीना खाते हैं तो आपका ब्लड का सिंथेसिस, खून का निर्माण अच्छा होता है, तो आपका खून का लेवल अच्छा होगा। और हो सकता है यदि आपको ब्लीडिंग काफ़ी ज़्यादा होती है, हैवी ब्लीडिंग होती है, तो हो सकता है कि आपका हीमोग्लोबिन डाउन चला जाए, कम हो जाए।
और आपको एनीमिया की शिकायत हो, तो यदि आप pregnancy प्लान कर रही हैं तो अपना हीमोग्लोबिन और थायराइड ज़रूर चेक करवा लीजिए और अगर सब ठीक हो तभी आप pregnancy प्लान कीजिए। और दुबले पतले हैं तो ये चिंता दिमाग से निकाल दीजिए कि pregnancy नहीं होगी। हम आपसे फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक नमस्कार।